आप देख रहे हैं biography डायरी यूट्यूब चैनल। 6 नवंबर 1985 को sanjeev kumar ने महज 47 साल की उम्र में दुनिया को अलविदा कह दिया था। तब तक वे 25 साल सिनेमाई दुनिया को दे चुके थे। 25 साल का उनका ये सफ़र Bollywood के किसी सुपरहिट मसाला फिल्म से कम नहीं था। इसमें दर्शकों को लगातार चौंकाते रहने वाला अभिनय का रेंज रहा हो, बॉक्स ऑफिस में धमाल मचाती फिल्में रही हों या फिर खूबसूरत माशुकाओं का साथ रहा हो, sanjeev kumar का जलवा किसी सुपरस्टार से कम नहीं था। स्टारडम और पीने पिलाने के शगल के चलते हमेशा वे लोगों से घिरे रहते थे, लेकिन जीवन के आखिरी महीने में sanjeev kumar बेहद तन्हाई में रहे और अपनी बीमारी से अकेले जूझते रहे। ये भी कहा जा सकता है कि जीवन के सफ़र में भी बतौर कलाकार sanjeev kumar हमेशा इम्तिहान देते ही नजर आए। बेहद कम उम्र में पिता की मौत, उसके बाद परिवार चलाने के लिए मां का संघर्ष, थिएटर से लगाव, परिवार की जिम्मेदारी और फिल्मों में काम पाने का संघर्ष, यानी sanjeev kumar हमेशा संघर्ष करते रहे। इन सब के बावजूद उनके चेहरे की स्माइल हमेशा बनी रही और उनके अभिनय की खास शैली में इस मोहक मुस्कान का अहम योगदान रहा। उन्होंने बी ग्रेड की फिल्मों से शुरुआत करते हुए महज अभिनय के बलबूते वो स्टारडम हासिल कर लिया था, जिसके चलते मल्टी स्टारर फिल्मों में भी वो सबसे अधिक मेहनताना वसूलने लगे थे। sanjeev kumar को ये कामयाबी किसी झटके से नहीं मिली थी, उन्होंने इसे कदम दर कदम चलकर हासिल किया था, बिल्कुल अपने दम पर। इसमें उनके साथ बचपन से ही अभिनय की तालीम का बड़ा योगदान रहा। इस तालीम को हासिल करने के लिए sanjeev kumar की मां ने अपने जेवर गिरवी रखे थे, तब जाकर शशधर मुखर्जी के एक्टिंग स्कूल की फीस जमा हो पाई थी। उनकी मां चाहती थी कि बेटा पढ़ लिख कर डॉक्टर या वकील बने, लेकिन sanjeev kumar के मन को अभिनय में रमा देखकर उन्होंने ये फैसला लिया। sanjeev kumar की संघर्ष की दिलचस्प कहानी में उनके नाम की कहानी भी शामिल है। दरअसल हिंदी फिल्मों में काम तलाशने से पहले वे Harihar जेठालाल के नाम से थिएटर की दुनिया में काम करने लगे थे। इप्टा के नाटकों में काम करने के दौरान ए के हंगल ने चर्चित नाटक डमरू में sanjeev kumar को 60 साल के बुढ़े का रोल दे दिया था। महज 19 साल की उम्र में sanjeev kumar ने ये किरदार निभाकर लोगों को भौचक्का कर दिया था। हिंदी फिल्मों में काम करने की तलाश में Harihar जेठालाल जरीवाला को पहला मौका 1960 की फिल्म Hum Hindustani में मिला था।
सुनील दत्त और आशा पारेख की इस फिल्म में sanjeev kumar का रोल महज दो सेकंड के क्लोजअप वाला था। इसके बाद उन्होंने निर्माता निर्देशकों और स्टूडियोज के चक्कर लगाने शुरू किए। इसी दौरान थिएटर के अपने दोस्तों से बातचीत करते हुए हरिहर जेठालाल ने कहा कि उन्हें अपना स्क्रीन नेम तलाशना होगा। sanjeev kumar की मां का नाम शांताबेन जरीवाला था। उन्होंने अपने दोस्तों से कहा कि नाम का पहला अक्षर एस ही होना चाहिए और उस वक्त Dilip Kumar और अशोक कुमार की कामयाबी का असर देखते हुए उन्होंने टाइटल कुमार रखना तय किया। नाम भी तय कर लिया, संजय कुमार। sanjeev kumar के करियर की दूसरी फिल्म आओ प्यार करें 1964 में रिलीज हुई और इसमें उनका क्रेडिट संजय कुमार गया। इस फिल्म के बाद कमाल अमरोही ने उन्हें शंकर हुसैन फिल्म के लिए अनुबंधित किया और कहा कि ये नाम बहुत इम्प्रेसिव नहीं है। कमाल अमरोही ने संजीव का स्क्रीन नेम गौतम राजवंश रखा। हालांकि पाकिज़ा फिल्मों के काम में कमाल इतना डूब चुके थे कि उन्होंने ये फिल्म कुछ शॉट्स के बाद पूरी ही नहीं की। इस लिहाज से देखें तो गौतम राजवंश नाम भी sanjeev kumar को जचा नहीं। इसी बीच 1964 में दोस्ती फिल्म सुपरहिट हो गई और संजय खान इस फिल्म से स्थापित हो गए। ऐसे में एक संजय खान के होते हुए संजय कुमार नाम से फिल्म करना फायदेमंद नहीं होगा, ये सोचकर हरिहर जेठालाल ने फिर अपने दोस्तों के साथ सोच विचार कर नाम रखा sanjeev kumar. sanjeev kumar के नाम से वो पहली बार 1965 में यानी Nishan फिल्म में नजर आए, जो एक तरह की स्टंट फिल्म थी। शुरुआती दिनों में ऐसी फिल्में करने से उनको फायदा कम और नुकसान ज्यादा हुआ। नाम रखने के इस किस्से का जिक्र हाल ही में sanjeev kumar पर प्रकाशित हनीफ जावेरी और सुमंत बत्रा की किताब में है। पेंगुइन प्रकाशन में छपी एन एक्टर्स एक्टर को sanjeev kumar की आधारित biography कहा जा रहा है। उनकी मौत के 36 सालों तक sanjeev kumar के जीवन सफर को बताने वाली कोई किताब मौजूद नहीं थी। इस कमी को काफी हद तक नफीस जावेरी और सुमंत बत्रा की किताब ने पूरा किया है। 1968 में Sangharsh फिल्म में sanjeev kumar ने Dilip Kumar के सामने दमदार अभिनय करके अपना जो सिक्का जमाया वो उनकी मौत के समय तक यानी अगले 17 सालों तक जारी रहा। इस दौरान sanjeev kumar ने न केवल बॉक्स ऑफिस पर कामयाब फिल्में दी, बल्कि लीक से हटकर ऐसी फिल्मों में भी काम किया जो अपने दौर से कई आगे की फिल्में थीं। 1970 में प्रदर्शित खिलौना में मानसिक बीमारी का सामना कर रहे किरदार ने उन्हें शोहरत और कामयाबी के आसमान पर बैठा दिया। उसके दो साल बाद 1972 में आई कोशिश में उन्होंने बिना बोले अपनी आंखों से जादू भरा अभिनय कर दिखाया।
लेकिन बतौर एक्टर sanjeev kumar ने खुद को कभी रिपीट नहीं किया और ना ही वो किसी इमेज से टाइप्ड हुए। उन्हें ऑल सीजन एक्टर कहा जाने लगा था। अपनी इमेज की परवाह उन्हें रत्ती भर नहीं थी। इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि वो एक ही समय में अनामिका में Jaya Bhaduri के प्रेमी की भूमिका निभा रहे थे और उसी वक्त परिचय में वे उनके पिता की भूमिका निभा रहे थे। शोले में उन्होंने Jaya Bhaduri के ससुर की भूमिका अदा की। एक तरफ वे शोले और त्रिशूल जैसी मल्टी स्टारर फिल्मों में अपने अभिनय से लोगों का दिल जीतते रहे, वहीं दूसरी तरफ प्रयोगधर्मी फिल्मों के जरिए भी लोगों को चौंकाते रहे। 1974 में नया दिन नई रात में उन्होंने नौ तरह के किरदार निभाकर लोगों को अचरज में डाल दिया था। 1977 में काफी कम पैसों में सत्यजीत राय के साथ शतरंज के खिलाड़ी में काम करना स्वीकार कर लिया। 1978 में पति पत्नी और वो के रूप में सुपरहिट फिल्म दी तो 1982 में अंगूर जैसी बेमिसाल कॉमिक फिल्म दी। 1960 से 1985 के बीच sanjeev kumar ने एक सौ तिरपन फिल्मों में काम किया। इसमें दस्तक और कोशिश के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार मिला। बी ग्रेड की फिल्मों में काम करके यहाँ तक पहुँचना आसान नहीं होता, लेकिन sanjeev kumar ने इस मुकाम को हासिल कर दिखाया। इस सफर में sanjeev kumar का शादीशुदा नूतन और हेमा मालिनी के साथ अफेयर जैसा संबंध भी रहा, लेकिन दोनों ही मामलों में बात अटक गई। इसके बाद सुलक्षणा पंडित सहित कुछ अन्य अभिनेत्री के साथ भी उनके संबंध की चर्चा हुई, लेकिन sanjeev kumar ने शादी नहीं की। प्रेम संबंधों में नाकामी या अकेलेपन को दूर करने के लिए sanjeev kumar ने खुद को शराब में डुबो लिया था। sanjeev kumar बचपन से हृदय संबंधी रोग से ग्रस्त थे और शराब के नशे ने उनकी बीमारी को और बढ़ा दिया। करियर के चमकते दौर में महज सैंतीस साल की उम्र में उन्हें पहली बार हार्ट अटैक आया था, लेकिन उन्होंने अपनी जीवन शैली में कोई बहुत बदलाव नहीं किया। इसका खामियाजा उन्हें भुगतना पड़ा और जल्द ही उन्हें दूसरा अटैक भी आया। इसके बाद sanjeev kumar ने अमेरिका जाकर अपनी ओपन हार्ट सर्जरी भी कराई। वे जब अमेरिका से लौटे तो उनके पूरी तरह ठीक हो जाने की उम्मीद थी, लेकिन सिनेमाई निर्माताओं के काम पर लौटने के आग्रह और फंसे हुए प्रोजेक्ट को पूरा करने की उनकी खुद की जिद ने उन्हें आराम का मौका नहीं दिया। 6 नवंबर उन्नीस सौ पिचासी को sanjeev kumar के निधन पर उनके दोस्त और साथी कलाकार दिनेश हिंगू ने हनीफ जावेरी से कहा था, अगर उसने शादी की होती तो वो ज़्यादा दिन तक जीवित रहता। वो आराम करना ही नहीं जानता था। बाईपास सर्जरी के बाद भी उसने लगातार काम जारी रखा। फिल्म निर्माता उसकी मौत के जिम्मेदार हैं।
हालांकि हर साल 6 नवंबर को sanjeev kumar अपनी मां की यादों में डूब जाते थे। 6 नवंबर 1980 को उनकी मां का निधन हो गया था और इसके बाद वो महज पाँच साल ही रह पाए बीमारियों का सामना करते और लगातार फिल्मों में काम करते। sanjeev Kumar के इस दौर को लेकर तमाम तरह की बातों की चर्चा खूब होती रही, जिसमें उनके शराब की लत के साथ-साथ कंजूस होना और महिला मित्रों पर भरोसा नहीं करने जैसी बात भी शामिल थी। कंजूसी की चर्चा होने की एक वजह तो ये भी रही होगी कि sanjeev kumar बेहद सामान्य कपड़े पहना करते थे और आम फिल्म सितारों की तरह पहनावे पर बहुत खर्च नहीं करते थे। हालांकि उनके नज़दीकी दोस्तों ने उन्हें इस बात का एहसास करा दिया था कि कोई भी उनसे मिलता जुलता है तो उसकी एक वजह उनका पैसा है। इस पर sanjeev kumar ने थोड़ा बहुत यकीन कर लिया था और जीवन के आखिरी सालों में वे जल्दी दूसरों के साथ नहीं खुलते थे। वैसे हनीफ जावेरी और सुमंत्र बत्रा की किताब से इन दोनों बातों में बहुत ज़्यादा सच्चाई नहीं दिखती। हनीफ जावेरी से sanjeev kumar के साथ काम करने वाली कई अभिनेत्रियों ने sanjeev kumar को अपना सबसे विश्वस्त दोस्त बताया है। sanjeev kumar भले अपना परिवार नहीं बसा पाए हों, लेकिन परिवार की अहमियत का उन्हें बहुत अंदाज़ा था। लिहाजा न केवल वे अपने परिवार के लोगों की मदद करते रहे, बल्कि दूसरों के उजड़ते घरों को भी बचाया। शत्रुघ्न सिन्हा का जब अपनी पत्नी पूनम सिन्हा से तनाव काफी बढ़ गया था, तब उसे सुलझाने में sanjeev kumar का अहम योगदान था, जिसका जिक्र शत्रुघ्न सिन्हा भी करते रहे हैं। यही वजह है कि शत्रुघ्न सिन्हा उनके आजीवन सबसे बेहतर दोस्त बने रहे। और जब sanjeev kumar का निधन हुआ तो उनके पार्थिव शरीर के निकट शत्रुघ्न सिन्हा 48 घंटे तक बैठे रहे। sanjeev kumar की बहन के अमेरिका से आने के बाद ही उनका अंतिम संस्कार हुआ था। उनकी मौत की खबर के बाद अगले दिन Mumbai में फिल्म इंडस्ट्री में किसी तरह का कोई काम नहीं हुआ। सारी की सारी शूटिंग कैंसिल कर दी गई थी। गुलजार और sanjeev kumar की आपस में बहुत पटती थी। परिचय फिल्म से शुरू हुए साथ के बाद इन दोनों की जोड़ी ने मौसम, अंधी और नमकीन जैसे बेहतरीन फिल्में दी। गुलजार ने भी लिखा है कि sanjeev kumar की मौत के बाद शत्रुघ्न सिन्हा 48 घंटों तक वहीं भाव शून्य बैठे रहे थे। गुलजार ने ये भी कहा कि sanjeev kumar की मौत की वजह से भी उनका मन फिल्म बनाने से उचट गया था। हनीफ जावेरी और सुमंत्र बत्रा की किताब में ये भी बताया गया है कि जब अमिताभ बच्चन और Jaya Bhaduri के बीच भी आपसी संबंधों में तनाव बढ़ा था तो sanjeev kumar ने सुलह कराने में अहम भूमिका निभाई थी और जया बच्चन उन्हें अपना भाई मानती थी। sanjeev kumar की कंजूसी के उलट हनीफ जावेरी ने कई नामचीन प्रोड्यूसरों और एक्टरों ने बिना हिसाब किताब के sanjeev kumar से पैसे लेने की बात स्वीकार की है।
हनीफ जावेरी ने लिखा है कि sanjeev kumar के निधन के बाद बोनी कपूर उनके परिवार वालों को पैसा लौटाने गए थे, जबकि परिवार वालों को पता भी नहीं था कि बोनी ने sanjeev kumar से पैसे लिए हुए थे। sanjeev kumar के सचिव जमुना दास ने तब डायरी खोलकर परिवार वालों को बताया कि sanjeev kumar से उनके दोस्त, अभिनेता और निर्माता निर्देशकों ने उधार के चौरानवे लाख छत्तीस हजार रुपए लिए हुए थे। ये रकम आज भी कम नहीं है, लेकिन उन्नीस में ये रकम कितनी बड़ी रही होगी, इसका अंदाज़ा आप लगा ही सकते हैं। तब बैंकों में पाँच साल में पैसा दुगना हो जाता था। हालाँकि मौजूदा समय में आठ साल से भी ज़्यादा का वक्त लगता है और इस हिसाब से भी आप जोड़ें तो आज की तारीख में ये पैसा नब्बे से सौ करोड़ के बीच होता। sanjeev kumar के परिवार वालों ने इन लोगों से पैसे वापस हासिल करने की कोशिश की तो किसी ने पैसे नहीं लौटाए। परिवार वाले सुनील दत्त के पास गए कि उनकी कोशिशों के पैसे वापस मिल जाएं। सुनील दत्त की इंडस्ट्री में काफ़ी साख थी, लेकिन उन्हें इंडस्ट्री के तौर तरीके बेहतर ढंग से मालूम थे। तो उन्होंने परिवार वालों से यही कहा कि मैं पूरी कोशिश तो करूंगा, लेकिन पैसा वापस आने की उम्मीद कम ही है। sanjeev kumar के परिवार वालों के पास वह सूची आज भी मौजूद है। sanjeev kumar के जीवन से जुड़ी तमाम छोटी बड़ी बातों का जिक्र उसमें है कि किस तरह से sanjeev kumar अपने पहनावे को लेकर बहुत सहज रहा करते थे और मांसाहारी खाना खाने के लिए वे किसी भी साथी कलाकार के घर रात में जा धमकते थे। गुलजार ने sanjeev kumar पर अपने संस्मरण की पहली पंक्ति में भी उन्हें नॉनवेज खाने का मुरीद बताया है, जो हर वक्त बाहर खाने के लिए तैयार होता था। sanjeev kumar में वैसे तो किसी फिल्म स्टार वाले नखरे नहीं थे, लेकिन वे अमूमन शूटिंग के लिए सेट पर लेट पहुंचते थे। इसकी एकलौती वजह ये थी कि वे सुबह तक शराब पीते रहते थे। डायरेक्टर और साथी कलाकार बहुत नाराज नहीं होते थे, क्योंकि sanjeev kumar अपने शॉट्स केवल एक टेक में करने के लिए जाने जाते थे और पूरी फिल्म इंडस्ट्री को पता था कि दूसरे कलाकार जिस काम को आठ घंटे में करते हैं, sanjeev kumar महज चार घंटे में कर लेंगे। इसके अलावा उनका ह्यूमर सेंस इतना ज़बरदस्त था कि साथी कलाकार उनकी बातों पर हंसे बिना नहीं रह पाते थे। लिहाजा सेट पर उनके पहुंचने से पहले जो तनाव पसरा होता था, sanjeev kumar के पहुंचते ही छूमंतर हो जाता था। हनीफ जावेरी ने बतौर पत्रकार sanjeev kumar को नज़दीक से देखा था, उनके कई इंटरव्यू भी किए थे और उनका दावा है कि Bollywood के अभिनय सम्राट Dilip Kumar ने उन्हें sanjeev kumar पर किताब लिखने की सलाह दी। जब वे सामग्री जुटाने लगे तो उन्हें sanjeev kumar के एक दूसरे प्रशंसक सुमंत बत्रा का पता चला और फिर दोनों ने मिलकर एक ऐसी किताब तैयार की जिसमें sanjeev kumar के जीवन की पूरी डिटेल्स मिलती है। हनीफ जावेरी बताते हैं, इस पुस्तक पर काम तो 2009 से शुरू किया गया था, फिर पाँच साल तक इस पर काम नहीं हो पाया। जरीवाला फैमिली की अपनी कुछ वजह थी, लेकिन इसके बाद मैंने sanjeev kumar को जानने वाले करीब 150 लोगों से इंटरव्यू किए। वक्त चाहे जितना लगा हो, लेकिन हम लोगों ने मुकम्मल किताब तैयार की है।